नमस्ते बच्चों। बच्चों, हमने जो इसके पहले जो Neev Ki Eint पाठ पढ़ा था, नींव की ईंट जिसे लिखा हुआ था राम वृक्ष बेनीपुरी जी ने, तो उसका जो प्रश्न उत्तर का वीडियो मैं पहले बना चुकी हूँ। अब हम उससे संबंधित कुछ MCQ टाइप के जो बहुविकल्पी प्रश्न हैं पाठ से संबंधित, उसे देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न है, दुनिया क्या देखती है? तो इसका उत्तर है पहला ऊपर का आवरण, नीचे का ठोस सत्य या भद्दापन। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऊपर का आवरण। फिर दूसरा प्रश्न है, ठोस सदा शिवम होता है, वह हमेशा ही सुंदर भी हो, यह आवश्यक नहीं है। ये सेंटेंस सही है या गलत? दिस इज ट्रू, ये करेक्ट है। फिर इसके बाद थर्ड है, सृष्टि, सुंदर सृष्टि हमेशा क्या खोजती है? ईंट नहीं खोजती, मंदिर भी नहीं, हमेशा बलिदान खोजती है। सुंदर सृष्टि हमेशा बलिदान खोजती है। इसके बाद है, चमकीली सुंदर सुघड़ इमारत वस्तुतः किस पर टिकी होती है? तो इसका सही ऑप्शन है अपनी नींव पर। फिर सत्य डैश होता है, सत्य क्या होता है? हमेशा कठोर होता है। इसके बाद सिक्स्थ क्वेश्चन है, नींव की ईंट को हिला देने का क्या परिणाम होगा? अगर हम शेक कर देंगे नींव की ईंट को तो क्या होगा? नींव के ऊपर जितने भी इमारतें वे सभी नीचे गिर पड़ेंगे। फिर अगला प्रश्न है, ढूँढने से डैश मिलता है। अगर हम खोजेंगे, फाइंड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? ढूँढने से हमेशा सत्य मिलता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश और डैश समाज की आधारशिला होती है। क्या है समाज की आधारशिला? शहादत और मौन मूक समाज की आधारशिला है। इसके बाद नींव की ईंट का मुख्य संदेश क्या है? तो इसका उत्तर क्या है? ठोस और सत्य। नींव की ईंट का इसका मुख्य जो मेन जो है, हमें ठोस और सत्य को सामने लाना इसका मुख्य उद्देश्य है या संदेश है, मैसेज है कि सत्य हमेशा ठोस होता है। फिर है, हम सत्य से दूर क्यों भागते हैं? तो इसका सही उत्तर है क्योंकि सत्य हमेशा कठोर और भद्दा होता है, मतलब कि जो देखने में सुंदर नहीं होता है और हाँ अपना बहुत ही कठोर होता है। फिर नेक्स्ट है, सात लाख गांव का नव निर्माण कब करना था? तो उत्तर है स्वतंत्रता के बाद, मतलब जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उसके बाद।
फिर नेक्स्ट है, हम नींव के गीत क्यों नहीं गाते? तो उसका उत्तर है, क्योंकि नींव जो है दिखने में आकर्षक यानी अट्रैक्टिव नहीं होती, सुंदर नहीं होती, इसलिए हम उसके गीत या उसकी तारीफ़ नहीं करते। फिर नींव की ईंट धन्य क्यों है? धन्य होना यानी ग्रेट होना, महान होना। तो इसका उत्तर है क्योंकि वह भवन को मजबूती प्रदान करती है, मतलब उसको स्ट्रॉन्ग बनाती है, उसको, उसका जो बेस है उसको मजबूती प्रदान करती है, स्ट्रेंथ देती है, इसलिए वो धन्य है, महान है। तो ये MCQ question answers थे। अब इसके बाकी का जो प्रश्न उत्तर का वीडियो है वो भी मैं इसके साथ में लिंक आपको शेयर कर दूंगी, तो आप वो भी इसके साथ में पढ़ सकते हैं।